अच्छा सुनो, सब्सक्राइब करते वक्त ना घंटी बजा देना ताकि जब मैं ऑनलाइन आऊँ तो तुम्हारे फोन की भी।
नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube channel पर। तो आज हम बात करेंगे UPTET exam 2021 लेटेस्ट अपडेट। तो आज हमारी तारीख हो चुकी है 16 मार्च 2021 की बड़ी अपडेट में। सबसे पहले बात करेंगे आज की breaking news. UPTET latest update को हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। UPTET 2021 योग्यता को देखेंगे, जाने किन छात्रों को मिलेगा आवेदन का मौका। जी हाँ दोस्तों, जितने बच्चे डीएलएड या बीएड का कोर्स कर रहे हैं, अगर वो फेल हो चुके हैं तो क्या उनको मौका मिलेगा? मतलब कहने का दोस्त ये है कि जिन बच्चों की बैक लगी रहती है उनको मौका मिलता है या नहीं, और आप दोस्तों कौन से सेमेस्टर में आकर UPTET का फॉर्म भर सकते हैं उसको देखेंगे। देखिए एक और अपडेट, UPTET परीक्षा 2020 के आयोजन हेतु संशोधित कार्यक्रम जारी, 18 मई से आवेदन होगा एवं 25 जुलाई को होगी परीक्षा। देखिए शासनादेश की कॉपी, इसको दोस्त इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। देखिए एक बात और आपको बता दें, UPTET परीक्षा की तारीख जारी होने से न्यू शिक्षक भर्ती का रास्ता साफ हो चुका है। जी हाँ दोस्तों, काफी बच्चों के सवाल आ रहे थे कि यार नई भर्ती कब तक आएगी। जी हाँ, बात हो रही प्राथमिक शिक्षक भर्ती की। उसके बाद UPTET 2021 का सिलेबस देखेंगे कि दोस्त इस बार आपके पेपर में कैसा सिलेबस रहेगा, कौन कौन से सब्जेक्ट आएंगे। और देखिए आपके मन में एक सवाल रहता है कि संस्कृत ले या अंग्रेजी। जी हाँ दोस्तों, अगर आप UPTET या CTET कोई भी परीक्षा देते हैं तो गाइस आपको ऑप्शन मिलता है इन दोनों में से किसी एक विषय को चुनने का। तो गाइस अगर आपकी संस्कृत अच्छी तो संस्कृत लेना है, अगर आपकी अंग्रेजी अच्छी है तो अंग्रेजी। डिसाइड आपको जल्दी से जल्दी करना पड़ेगा क्योंकि आपको इसकी तैयारी करना है और पेपर में दोस्तों ये आपका 30 नंबर का आएगा। जाने कौन कौन से सब्जेक्ट पेपर में आएंगे इसको देखेंगे। एक और अपडेट दोस्तों, सुबह सुबह अच्छी खुशखबरी है कि टीजीटी पीजीटी एडेड कॉलेजों में शिक्षकों के 15,198 पदों पर भर्ती के लिए विज्ञापन हुआ जारी, आज से आवेदन होंगे शुरू। जी हाँ दोस्तों, इसके भी आवेदन एक बार फिर से शुरू हो रहे हैं। देखिए, उत्तर प्रदेश शिक्षक पात्रता परीक्षा UPTET 2020 एवं आगामी उत्तर प्रदेश शिक्षक पात्रता परीक्षाओं के आयोजन हेतु संशोधित एवं नवीन मार्गदर्शी सिद्धांत जारी हो चुका है। तो दोस्तों पूरी अपडेट को हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। जी हाँ दोस्तों, ये UPTET के लिए देख रहे हैं आप लोग, तारीख लिखिए दिनांक 15 मार्च 2021, मतलब कल इसको जारी किया गया है। तो दोस्तों पूरी अपडेट यहाँ पर लिखी गई है कि कैसे क्या क्या होना है, ठीक है। तो सबसे पहले दोस्तों हम बात करेंगे जो आपके मन में एक सवाल होगा, परीक्षा की अवधि तथा स्वरूप। देखिए दोस्तों, जो हमारा UPTET का पेपर होगा वो ढाई घंटे का होगा, या आप इसको कहिए 150 मिनट का आपका पेपर होने वाला है, ठीक है, इसको ध्यान में रखना है। और जो पेपर में क्वेश्चन आएंगे दोस्तों, समस्त क्वेश्चन बहुविकल्पी होंगे और प्रत्येक प्रश्न के 4 विकल्प होंगे। और सबसे बड़ी बात है दोस्तों, यहाँ पर नकारात्मक मूल्यांकन नहीं होगा। जी हाँ दोस्तों, छात्रों में कंफ्यूजन हो जाती है, यार पेपर में नेगेटिव मार्किंग तो नहीं है। तो गाइस इस वाली लाइन को जरा ध्यान में रखिएगा। परीक्षा सामान्यतः वर्ष में कम से कम एक बार आयोजित की जाएगी। तो दोस्तों अच्छी बात यह है ना, जो ये इस बार UPTET का पेपर होगा जुलाई में, गाइस ये UPTET 2020 है, समझ रहे, 2020 का आयोजन हो रहा है, मतलब 2021 वाला नहीं है, तो 2020 का पेपर होगा। उसके बाद दोस्तों बहुत ही जल्दी UPTET 2021 वाला आयोजन दिसंबर में होगा। तो बढ़िया वाली खुशखबरी है। तो ये दोस्तों आपने देख लिया, पेपर में नेगेटिव मार्किंग नहीं है। उसके बाद दोस्तों पात्रता, जी हाँ दोस्तों, ये सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट होता है किसी भी पेपर के लिए। तो किन बच्चों को मतलब मौका मिलेगा इसको जरा देखते हैं। पहले दोस्तों बात होगी कक्षा एक से लेकर पाँच हेतु उत्तर प्रदेश शिक्षक पात्रता परीक्षा में आवेदन के लिए न्यूनतम अर्हता क्या है। विधि द्वारा स्थापित एवं यूजीसी से मान्यता प्राप्त विश्वविद्यालय महाविद्यालयों से स्नातक परीक्षा उत्तीर्ण। पहले तो दोस्तों आपके पास ग्रेजुएशन होना चाहिए तथा राष्ट्रीय अध्यापक शिक्षा परिषद एनसीटीई से मान्यता के उपरांत उत्तर प्रदेश शासन से संबद्धता प्राप्त संस्था से दो वर्षीय डीएलएड या बीटीसी के अंतिम वर्ष में शामिल होने वाले अथवा उत्तीर्ण। तो दोस्त यहाँ पर एक बात क्लियर लिखी गई है, जो बच्चे फाइनल ईयर में हैं डीएलएड के उनको यहाँ पर मौका मिलेगा, या जिन बच्चों ने अपना डीएलएड का कोर्स कंप्लीट कर लिया उनको भी मौका मिलेगा। ठीक है, दो कंडीशन है यहाँ पर। अगली अपडेट है दोस्तों, देखिए विधि द्वारा स्थापित यूजीसी से मान्यता प्राप्त विश्वविद्यालय, ये सब दोस्तों लिखी गई है। ठीक है, उत्तीर्ण स्नातक परीक्षा पहले आपको उत्तीर्ण करना पड़ेगा तथा दूरस्थ शिक्षा विधि से अप्रशिक्षित या स्नातक शिक्षा मित्रों का द्विवर्षीय बीटीसी के अंतिम वर्ष में शामिल होने वाले अथवा उत्तीर्ण। तो दोस्त यहाँ पर देखिए, पहले डीएलएड छात्रों को मौका मिला पहले लाइन में, दूसरे में दोस्त यहाँ पर मौका मिला शिक्षा मित्रों को। उसके बाद दोस्तों बात होगी, अब अगली मौका देखिए किसको मिल रहा है। फिर से भाई दोस्त यूजीसी ये सब बातें लिखी गई हैं। अब दोस्त यहाँ पर लिखा दो वर्षीय डीएड, जिन बच्चों ने दो वर्षीय डीएड किया उनको भी मौका मिलेगा। उसके बाद दोस्तों अगली अपडेट है बीएड। जी हाँ दोस्तों देखिए, विधि द्वारा स्थापित एवं यूजीसी से मान्यता प्राप्त विश्वविद्यालय महाविद्यालय में न्यूनतम 50% अंकों के साथ स्नातक अथवा परास्नातक, ठीक है, और एनसीटीई से मान्यता प्राप्त संस्था से शिक्षा शास्त्र में स्नातक बीएड के अंतिम वर्ष में शामिल होने वाले अथवा उत्तीर्ण। देखिए गाइस यहाँ पर बीएड जो छात्र होते हैं ना, उनको गाइस 50% की अनिवार्यता रखी जाती है। देखिए यहाँ पर लिखा क्लियरली, ठीक है, यहाँ पर देखिए न्यूनतम 50% अंकों के साथ या तो उन्होंने स्नातक किया हो या तो परास्नातक, ठीक है, पोस्ट ग्रेजुएशन। तो गाइस आपके कहीं ना कहीं 50% नंबर होने चाहिए जो बच्चे बीएड के हैं। लेकिन गाइस अगर आप देखेंगे यहाँ पर डीएलएड के लिए कोई भी परसेंटेज का क्राइटेरिया नहीं रखा गया है। तो अगर आप बीएड कर रहे हो तो इस बात को जरा आपको ध्यान में रखना पड़ेगा। उसके बाद दोस्तों वही है, बीएड की बातें लिखी गई है, ठीक है ना। फिर दोस्तों देखिए एक और अपडेट है बीएड में, देखिए कुछ छूट दी गई है। विधि द्वारा स्थापित एवं यूजीसी से मान्यता प्राप्त विश्वविद्यालय महाविद्यालय से न्यूनतम 45% अंकों के साथ स्नातक अथवा परास्नातक तथा शिक्षा शास्त्र में स्नातक बीएड जो इस संबंध में समय समय पर जारी किए गए राष्ट्रीय अध्यापक शिक्षा परिषद मान्यता या मानदंड तथा क्रियाविधि विनियमों के अनुसार प्राप्त किया गया हो। तो दोस्त उसके बाद फिर से बीटीसी आता है, विशिष्ट बीटीसी के छात्रों को मौका मिलेगा। उसके बाद दोस्तों जो दो वर्षीय बीटीसी उर्दू विशेष प्रशिक्षण आते हैं उनको मौका मिलेगा, ठीक है। उसके बाद गाइस अलीगढ़ मुस्लिम विश्वविद्यालय से डिप्लोमा इन टीचिंग के अंतिम वर्ष को छात्रों को मौका मिलेगा। तो दोस्त ये फिर देखिए अलीगढ़ की बात है, न्यूनतम पचास परसेंट अंकों के साथ इंटरमीडिएट अथवा इसके समकक्ष चार वर्षीय शिक्षा शास्त्र में बीएलएड के छात्रों को मौका मिलेगा। तो दोस्तों ये बातें हो गई प्राइमरी लेवल की कक्षा एक से लेकर पाँच, जिसको दोस्तों हम बोलेंगे पेपर वन। जी हाँ दोस्तों, UPTET का दो पेपर होता है, ये आपका पेपर वन हो गया। अब दोस्तों बात आती है UPTET कक्षा छः से लेकर आठ तक वाली, जिसको हम पेपर टू कहते हैं, ठीक है, पेपर टू हो गया। तो देखते हैं इसमें मौका किसको किसको मिलेगा। फिर से दोस्त वही विधि द्वारा स्थापित एवं यूजीसी से मान्यता प्राप्त विश्वविद्यालय से स्नातक परीक्षा उत्तीर्ण तथा राष्ट्रीय अध्यापक शिक्षा परिषद एनसीटीई से मान्यता के उपरांत उत्तर प्रदेश शासन से संबद्धता प्राप्त संस्था से दो वर्षीय डीएलएड या बीटीसी के अंतिम वर्ष में शामिल होने वाले अथवा उत्तीर्ण। तो दोस्त आप यहाँ पर देख रहे होंगे भैया जो बीटीसी या डीएलएड के छात्र जो फाइनल ईयर में है या जिन्होंने कंप्लीट कर लिया उन छात्रों को इसमें मौका दिया जाएगा, ठीक है। फिर दोस्तों बात आती है बीएड के। तो देखिए जो बच्चे बीएड के फाइनल ईयर में हैं उनको भी यहाँ गाइस मौका मिलेगा, लेकिन पचास परसेंट अंक उनके ग्रेजुएशन या पोस्ट ग्रेजुएशन में होना जरूरी है, ठीक है, स्नातक या परास्नातक। उसके बाद दोस्तों वही बीएड में पैंतालीस परसेंट वाली भी दोस्त यहाँ पर दी गई है। तो ये गाइस बात है, तो याद रखिएगा डीएलएड छात्रों को भी मौका मिलता है। कंफ्यूजन होती है डीएलएड छात्रों में, इसलिए हमने सोचा इस बात को आपके सामने रख दी जाए। कुछ और बातें याद रखिएगा दोस्तों, देखिए अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति एवं अन्य पिछड़ा वर्ग विशेष आरक्षण श्रेणी के अभ्यर्थियों को पात्रता हेतु न्यूनतम शैक्षिक अर्हता में पाँच प्रतिशत अंकों की छूट की अनुमति होगी। तो दोस्तों अगर आप कहीं पर भी कुछ देख रहे हैं तो कम से कम जो बच्चे ओबीसी, एससी या एसटी कैटेगरी के अंतर्गत आएंगे उनको पाँच परसेंट का छूट दिया जाएगा, ठीक है ना। तो ये सब दोस्तों बातें हैं, इसको आप ध्यान रखिएगा। और उसके बाद चलिए कुछ और चीज़ें देख लेते हैं। परीक्षा दोस्तों आपकी ढाई घंटे की होगी। देखिए मतलब आपका मानना होता है ना कि पेपर में कौन कौन से सब्जेक्ट आएंगे। सबसे पहले दोस्तों एक आपका सब्जेक्ट आएगा बाल विकास एवं शिक्षण विधि, क्वेश्चन की संख्या तीस होगी और अंक होंगे तीस, ठीक है। आपको बता दें दोस्तों पेपर में टोटल आपको एक सौ पचास क्वेश्चन आता है UPTET में, जिसमें से एक सौ पचास नंबर आपको मिलता है। हर एक क्वेश्चन का एक नंबर होता है। तो दोस्तों पहले आपको तैयारी करनी पड़ेगी बाल विकास एवं शिक्षण विधि की। फिर उसके बाद दोस्तों आपकी आती है भाषा प्रथम हिंदी, ठीक है। आपको एक हिंदी दोस्तों लैंग्वेज चूज करना पड़ेगा, लेना ही लेना है। उसके बाद दोस्तों देखिए भाषा द्वितीय अंग्रेजी अथवा उर्दू या दोस्तों संस्कृत में से कोई एक, तीन आपको दोस्तों ऑप्शन मिलेंगे। अगर आप चाहेंगे तो अंग्रेजी मिलेगा, अगर आप चाहेंगे तो उर्दू मिलेगा, अगर आप चाहेंगे तो संस्कृत, जो भी आपका मन करे वो ले सकते हैं। उसके बाद दोस्तों जो आपका कंपलसरी रहेगा वो गणित रहेगा और पर्यावरण अध्ययन, ठीक है। खाली दोस्तों आपको मतलब ये तीसरा विकल्प देख रहे हैं, आपको यहाँ पर एक ऑप्शन दिया जाएगा कि कौन सा सब्जेक्ट आपको लेना है। तो उसके बाद दोस्तों देखिए प्रश्नों की प्रकृति और स्तर, बाल विकास और शिक्षण विधियों के बारे में प्रश्न छः से लेकर ग्यारह आयु समूह के लिए प्रासंगिक अधिगम एवं अध्यापन की शैक्षिक मनोविज्ञान पर केंद्रित होंगे तथा ये विविध शिक्षार्थियों की विशेषताओं और आवश्यकताओं को समझने, शिक्षार्थियों के साथ आपस में परस्पर अंतःक्रिया तथा अधिगम के एक अच्छे, ठीक है, फैसिलिटेटर की मतलब गुणवत्ताओं व विशेषताओं पर केंद्रित होंगे। तो गाइस देखिए, जब आप पूरा सिलेबस अच्छे से पढ़कर जाते हैं ना तो आपका पेपर अच्छा होता है, आपको पता होता है कि कैसे क्वेश्चन पेपर में आएंगे। उसके बाद दोस्तों देखिए वही कक्षा छः से लेकर आठ तक में कैसे क्वेश्चन आएंगे। इसमें आपका जो पेपर होगा बाल विकास और शिक्षण विधि का होगा दोस्तों, ये अनिवार्य है। भाषा हिंदी वन ये अनिवार्य होगा। भाषा टू अंग्रेजी अथवा उर्दू अथवा संस्कृत में से कोई एक लेना है। पेपर टू में भी दोस्तों ये ऑप्शन आपके सामने है। हाँ, लेकिन एक चीज़ यहाँ बदलाव होता है, गणित एवं विज्ञान के लिए दोस्तों गणित विज्ञान आपको लेना है। अगर आपका मन है कि सामाजिक अध्ययन अथवा सामाजिक विज्ञान शिक्षक लेंगे दोस्तों तो ये आप ले सकते हैं। अन्य किसी शिक्षक के लिए का अथवा खा कोई भी, ठीक है ना। तो मतलब दोस्तों इन दोनों में से आपको एक लेना है। देखिए यहाँ पर जोड़िए नंबर तीस, तीस साठ, तीस नब्बे होता है। बाकी दोस्तों अगर आपने गणित और विज्ञान ले लिया तो देखिए तीस प्लस तीस गणित के तीस क्वेश्चन, तीस क्वेश्चन विज्ञान के, तो हो गया दोस्तों तीस और तीस जोड़ देंगे तो कितना हो जाएगा टोटल, डेढ़ सौ हो जाएगा। देखिए ऊपर के तीस तीन बार जोड़ेंगे, तीस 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 नब्बे, तीस एक सौ बीस, तीस एक सौ पचास। अगर दोस्तों आपने सामाजिक विज्ञान ले लिया अध्ययन मतलब, तो यहाँ पर भी साठ नंबर आ जाएगा, तो सीधे दोस्त ये नब्बे ऊपर का हो गया, साठ ये हो गया डेढ़ सौ, ठीक है। तो गाइस स्तर वही सब होगा जो भी अपडेट्स हैं हमने दे दिया। तो देखिए दोस्तों, देखिए अब ये इंपॉर्टेंट है, UPTET में शामिल होने वाले अभ्यर्थियों के अंकों का विवरण वेबसाइट पर जारी किया जाएगा। पूर्णांक दोस्तों 150 में से 90 अंक अर्थात 60% और अधिक अंक प्राप्त करने वाले सामान्य वर्ग के अभ्यर्थियों को पात्रता प्रमाण पत्र जारी किया जाएगा। जी हाँ दोस्तों, बात होती है अब कट ऑफ की, कितने मतलब पासिंग मार्क होगी या क्या कट ऑफ होगी। तो जो बच्चे जनरल कैटेगरी के अंतर्गत आएंगे वो 90 नंबर लाएंगे तो वो पास माने जाएंगे। 90 से अधिक हो सकता है, कम होगा तो आप फेल हो जाएंगे। और आपको बता दें गाइस, हर साल काफी बच्चे 85 नंबर से लेकर 89 नंबर के बीच में रहते हैं, उनका कोई मतलब नहीं। अगर आप एक नंबर से फेल है तो फिर फेल है। अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति एवं अन्य पिछड़ा वर्ग, स्वतंत्रता संग्राम सेनानी आश्रित, भूतपूर्व सैनिक, स्वयं विकलांग श्रेणी के अभ्यर्थियों के लिए न्यूनतम आहार अंक पचपन प्रतिशत अर्थात दोस्तों 150 में से बयासी अंक होगा। तो देखिए जो बच्चे जनरल को छोड़कर मतलब ओबीसी कैटेगरी के आते हैं, एससी के आते हैं, एसटी के आते हैं, फिजिकल हैंडीकैप आते हैं, या दोस्तों किसी भी प्रकार का उनको आरक्षण प्राप्त है, उनको पास होने के लिए बयासी नंबर लाना होगा, ठीक है ना।
आगे की अपडेट देखिए, UPTET में अर्हता प्राप्त करने से किसी व्यक्ति का भर्ती या रोजगार के लिए अधिकार नहीं होगा, क्योंकि यह नियुक्ति के लिए केवल पात्रता मानदंडों में से एक है। जी हाँ दोस्तों, मतलब अगर आपने UPTET पास कर लिया तो इसका मतलब ये नहीं कि आपको नौकरी मिल जानी है, क्योंकि इसके बाद आपको सुपर TET की परीक्षा देनी पड़ती है। ठीक है, ये सब दोस्तों बातें हैं, तो काफ़ी चीज़ें आज आपने इस वीडियो में देखी। ठीक है, बाकी दोस्तों देखिए कुछ आपका सिलेबस रहेगा प्राथमिक स्तर, उच्च प्राथमिक स्तर, तो उसकी भी दोस्तों आपको तैयारी करनी पड़ेगी। बाकी हमने कमेंट बॉक्स में नीचे आपको लिंक दे रखा है, जहाँ से दोस्तों सिलेबस और पिछली बार कैसे कैसे क्वेश्चंस पेपर में आपके आए थे उनको दोस्तों आप जाकर देख सकेंगे। ठीक है ना। तो देखिए दोस्तों यहाँ पूरी डिटेल दी गई है कि कैसे कैसे होगा आगे का, मतलब पूरा आयोजन, मतलब सब कुछ यहाँ पर दिया गया है। देखिए एक बात और आपके मन में एक सवाल होगा, देखिए यहाँ एक अपडेट है, देखिए पहले UPTET पाठ्यक्रम की संरचना और विषय सूची, पेपर वन और पेपर टू। तो दोस्तों आप ये देख रहे हैं पाठ्यक्रम यहाँ पर दिया गया है कि कौन कौन से मतलब पाठ्यक्रम होंगे। जैसे बाल विकास दोस्तों पहले हमने बात किया था, पेपर वन में आपका बाल विकास पूछा जाएगा, जिसमें क्वेश्चन कैसे आएंगे, क्या क्या दोस्तों रहने वाला है, ठीक है, यहाँ सब कुछ लिखा है। तो अगर आप इसके अकॉर्डिंग पढ़ेंगे तो डेफिनेटली आपके तीस में से तीस नंबर बन जाएंगे। लेकिन कुछ बच्चे होते हैं यार, कुछ होता है ना कि शॉर्टकट तरीका अपनाते हैं, तो देखिए कभी कभी आपका कुछ तुक्का भी लग जाता है और पूरा सिलेबस आप नहीं देख पाते, तो फिर कंफ्यूजन में रहते हैं यार कौन सा क्वेश्चन कैसे होगा, क्या क्या होगा, तो उसमें देखिए आपके लिए दिक्कतें आती हैं। उसके बाद देखिए सभी सब्जेक्ट के यहाँ पर पाठ्यक्रम दिए गए हैं, इसका या तो आप स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा, इससे अच्छा दोस्तों इस पूरा पाठ्यक्रम का या आप पूरी जो पीडीएफ देख रहे हैं उसका लिंक हम नीचे आपको कमेंट बॉक्स में दे देंगे, वहां पर जाकर आप इसको डाउनलोड कर लीजिएगा। ठीक है, कमेंट बॉक्स में लिंक होगा, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में होगा, जाकर डाउनलोड करना है। चलिए वीडियो का अंत किया जाए, लेकिन कुछ बातें और कर लेते हैं जो हमने वीडियो में रखी थी आपके सामने। योग्यता दोस्तों आपने देख ली, पासिंग मार्क आप समझ गए, किन छात्रों को आवेदन का मौका मिलेगा समझ गए होंगे योग्यता के अनुसार डीएलएड और बीएड में। ठीक है, तो गाइस जो UPTET का इस बार आयोजन होगा, जो इसका पेपर 25 जुलाई को होगा, तो उसके लिए आवेदन जो शुरू होंगे 18 मई से शुरू हो जाएंगे। ठीक है, 25 जुलाई को पेपर है, तो अब आपको लगना पड़ेगा। देखिए UPTET परीक्षा की तारीख आने से गाइस नई भर्ती का रास्ता साफ हो रहा है। इससे पहले दोस्तों हमारी उनहत्तर हजार भर्ती प्रक्रिया हुई थी। देखिए गलती एक और आप लोग कुछ करके आते हैं पेपर में, देखिए ओएमआर भरने में काफी बच्चे गलती कर जाते हैं। कुछ नहीं तो दोस्तों कम से कम हजार से दस हजार बच्चे ऐसे हो जाते हैं जो ओएमआर में कुछ ना कुछ गलती की वजह से जिनका रिजल्ट इनवैलिड हो जाता है। तो गाइस ये हर बार काफी बच्चे करते हैं, तो ऐसी गलती आप मत करिएगा। देखिए UPTET के साथ साथ CTET का भी फॉर्म आएगा तो उसको भी आपको आवेदन कर देना है, क्योंकि देखिए जितनी अच्छी आपकी तैयारी होगी ना, अगर आपका TET क्लियर है तो आपको जरूरत नहीं है कि दोनों पेपर दिया जाए, क्योंकि पैसे लगते हैं काफी ज्यादा। अगर आपका क्लियर नहीं तब तो आप UPTET CTET दोनों फॉर्म भरिएगा, क्लियर है तो एक से काम आपका चल जाएगा। ठीक है, तो गाइस ये देखिए दोस्तों यहाँ पर फिलहाल टीजीटी पीजीटी की भर्ती के लिए आ गया है, तो इसका भी लिंक नीचे कमेंट बॉक्स में दे दे रहे हैं। अगर आप आवेदन करना चाह रहे हैं बीएड के छात्र हैं तो भाई आपके लिए बड़ी खुशखबरी है। ठीक है, बाकी और जो भी आपके मन में डाउट होगा उसकी वीडियो के माध्यम से, मतलब अगले वीडियो में आपके जितने डाउट्स होंगे उसको निराकरण करेंगे। मिलते हैं एक और वीडियो में, तब तक के लिए स्टे कनेक्टेड। चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुंचती रहे। फिर मिलते हैं, स्टे कनेक्टेड।